महात्मा गौतम बुद्ध जी के दस विचार एक दूसरों के सामने कुछ भी साबित करने से पहले यह जरूरी है कि हम खुद को साबित करें। हर इंसान की प्रतिसपर्धा पहले खुद से होती है। दो, गौतम बुद्ध कहते हैं कि व्यक्ति कभी भी बुराई से बुराई को खत्म नहीं कर सकता है। इसे खत्म करने के लिए व्यक्ति को फ्रेम का सहारा लेना पड़ता है। फ्रेम से दुनिया की हर बड़ी चीजों को जीता जा सकता है। 3. इनसान जैसा सोचता है, उसकी सोच जैसी होती है वह बैसा ही बना जाता है। कोई मनुश्य बुरी सोच के साथ बोलता या काम करता है, तो उसे कष्ट ही मिलता है। वही यदि कोई व्यक्ती शुध विचारों के साथ बोलता या काम करता है, तो उसे जीवन में खुशिया मिलती है। ये खुशी उसकी परच्षाई की तरह उसका साथ कभी नहीं छोड़ती है। चार, महात्मा गौतम गुद्ध ने कहा है कि जीवन में हजारों लड़ायां जीतने से बेहतर स्वयम पर विजय प्राप्त करना है। यदि स्वयम पर विजय प्राप्त कर लिया, तो फिर जीत हमेशा तुम्हारी होगी। इसे तुमसे कोई नहीं चीन, सकता, पांच, जिस तरह से एक जलता हुआ दिया हजारों लोगों को रोशनी देता है, ठीक वैसे ही खुशियां बाठने से आपस में प्यार बढ़ता है। बुद्ध के अनुसार खुशियां बाठने से हमेशा बढ़ती हैं, कभी कम नहीं होती हैं। 6. जंगली जानवर की अपेक्षा कप्टी और दुष्ट मित्र से दरना चाहिए। जंगली जानवर आपके शरीर को नुकसान पहुचा सकता है, लेकिन बुरा मित्र आपकी बुद्धी को नुकसान पहुचाता है। 7. अच्छी चीजों के बारे में सोचें हम वही बनते हैं जो हम सोचते हैं। इसलिए सकारात्मक बातें सोचें और खुश रहें। 8. भविश्य के बारे में सपने देखकर अभी से मत उलजो। भूतकाल के समय को याद करके पच्छताने से अच्छा है अपने वर्तमान में रहो। खुश रहने का सबसे अच्छा तरीका यही है। 9. अपना रास्ता स्वयम बनाएं हम अकेले पैदा होते हैं और अकेले मृत्यु को प्राप्त होते हैं। इसलिए हमारे अलावा कोई और हमारी किस्मत का फैसला नहीं कर सकता। 10. भूतकाल में मत उलजो। भविश्य के सपनों में मत खो जाओ। बुश रहने का रास्ता है। झाल